खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी। मित्रों, बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। मिठाई बांटने की कर लीजिए तैयारी। जी हाँ डेढ़ सौ सालों के लंबे इंतज़ार के बाद बन रहा है त्रिग्रही राजयोग। जी हाँ दोस्तों 25 अप्रैल 2024 को बनने जा रहा है त्रिग्रही राजयोग। आपको बता दें कि 25 अप्रैल 2024 को शुक्र, गुरु और सूर्य की युति से त्रिग्रही योग बनेगा। वैदिक ज्योतिष में जब तीन ग्रह एक ही राशि में होते हैं तो त्रिग्रही योग बनता है। इससे बहुत ही दुर्लभ संयोग माना जा रहा है। माना जा रहा है कि दोस्तों, डेढ़ सौ सालों के बाद ऐसा दुर्लभ संयोग बन रहा है, जिससे पाँच राशियाँ ऐसी है जो अचानक से भाग्यशाली करोड़पति बनने जा रही है। उनका भाग्य सातवें आसमान पर चढ़ने वाला है इस त्रिग्रही राजयोग के चलते। दोस्तों, तीन ग्रहों के मिलन को त्रिग्रही योग कहा जाता है। 25 अप्रैल के दिन शुक्रदेव, गुरुदेव और सूर्यदेव की युति बनने से त्रिग्रही योग बनेगा। आपको बता दें कि 25 अप्रैल को सुबह बारह बजकर सात मिनट पर शुक्र मेष राशि में गोचर करेंगे और यहाँ शुक्र, गुरु, सूर्य की युति से त्रिग्रही योग बनेगा। 25 अप्रैल 2024 को प्रातः पाँच बजकर उन्नीस मिनट पर शुक्र तारा अस्त हो रहा है, इसीलिए त्रिग्रही योग बनने जा रहा है। मित्रों, आपको बता दें कि ग्रह गोचर के लिहाज से अप्रैल का महीना बहुत ही खास था। अप्रैल के महीने में कुछ ग्रह राशि परिवर्तन किए तो कुछ ग्रहों की चाल कुछ खास राशियों के लिए खुशियों के साथ तरक्की भी लेकर आई। सूर्य, बुध, मंगल और शुक्र ये चारों बड़े ग्रह अप्रैल के महीने में राशि परिवर्तन या ग्रह गोचर हुआ। इनसे कई राशियों का भाग्य भी परिवर्तित हुआ और इतना ही नहीं, राशि परिवर्तन के साथ साथ ऐश्वर्य के कारक रहे शुक्र गोचर 25 अप्रैल को गोचर करने जा रहे हैं। शुक्र के गोचर से ये कई तरह के मांगलिक कार्यों पर रोक लग जाती थी तो वो वापस अपने खरमास के बाद से ही आरंभ हो गया है। उसके बाद मांगलिक कार्यक्रम प्रारंभ हो चुके हैं। तो सभी ग्रहों का उतार चढ़ाव अप्रैल में कई महीनों से खास रहा है। और वहीं आपको बता दें कि 25 अप्रैल को शुक्र का गोचर हो रहा है और शुक्र गुरु सूर्य की युति से त्रिग्रही योग बन रहा है 25 अप्रैल 2024 को। तो त्रिग्रही योग से दोस्तों कई राशियाँ ऐसी है जो अचानक से भाग्यशाली होने जा रही है। धन योग बनेगा, व्यापार में वृद्धि होगी, पारिवारिक रूप से संपन्नता आएगी। तो एक एक करके जानेंगे हम कौन सी है वो भाग्यशाली राशियाँ जो त्रिग्रही योग के साथ अचानक से धनवान और मालामाल होने जा रही है। दोस्तों सबसे पहली जो राशि की बात करें वो निकल कर आती है मेष राशि। जी हाँ दोस्तों, जिनके भी नाम का पहला अक्षर चे, चा, ची, चू, ले, ला, ली, लू से स्टार्ट होता है, उनकी मेष राशि होती है। अप्रैल 25 अप्रैल 2024 को शुक्र के गोचर के बाद से ही मेष राशि के जातकों के लिए बेहद ही शुभ माना जा रहा है। इस महीने इस राशि के जातकों को धन, सुख, सौभाग्य प्राप्त होगा। उनके घर परिवार में शादी विवाह के योग बनेंगे, नौकरी में प्रमोशन हो सकता है और प्रपोजल के भी चांस बनेंगे। व्यापार में खूब तेज़ी से तरक्की, उन्नति देखने को मिलेगी। संतान पक्ष से भी शुभ समाचार मिलने की संभावना रहेगी। अगर अभी आपका विवाह का बात चल रही है तो अप्रैल के महीने के बाद से ही आपका योग अच्छा बनेगा। कहीं ना कहीं आपका विवाह का योग अप्रैल और मई के बीच के महीने में आपका शादी का योग बन सकता है। अगर आप किसी से प्यार करते हैं, लव रिलेशनशिप में है तो भी आपको लव विवाह होने का योग भी आपका खूब प्रबल रूप से मजबूत बन रहा है। तो अभी आप किसी से प्रेम करते हैं तो भी उससे आप प्रपोजल कर सकते हैं। बाकी आपका लिए समय 25 अप्रैल 2024 शुक्र के गोचर के बाद से ही एकदम से तरक्की वाला खूब तेजी से उन्नति और तरक्की करेगा। चलिए दोस्तों, बात करते हैं अगली भाग्यशाली राशि के बारे में। उससे पहले आपको एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहूंगा कि जिंदगी में आप कई ऐसे लोगों से मिले होंगे जो बहुत ही ज्यादा मेहनत करते हैं लेकिन वो हासिल नहीं कर पाते जिनके वो हकदार होते हैं, यानी कि जीवन उनका पूरी तरह संघर्ष में ही बीत जाता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बहुत ही कम संघर्ष के बावजूद भी वो सब हासिल कर लेते हैं जिनके वो सपने देखते हैं या जिसका वो टारगेट लगाते हैं। दोस्तों, ये सभी ग्रहों का खेल नहीं तो और क्या है। और इसी के समाधान के लिए हमारे गुरुजी आप तक लेकर आए आपके जीवन की महाजन्म कुंडली, जो आप मात्र दो सौ इक्यावन रुपए की फीस देकर प्राप्त कर सकते हैं। आपको स्क्रीन पर दो सौ इक्यावन रुपए के चार्ज के साथ ही व्हाट्सएप वाले नंबर जो दिखाई दे रहे हैं, उस नंबर पर आप व्हाट्सएप से ही संपर्क करके आपका नाम, जन्म तारीख, जन्म का स्थान लिखकर गुरुजी को व्हाट्सएप पर भिजवाइएगा और दो सौ इक्यावन रुपए की फीस करके स्क्रीनशॉट भिजवा दीजिएगा। आपको हाथों हाथ ही कुंडली बनाकर आपको भेजा जाएगा पीडीएफ फाइल के जरिए, और आपको कुंडली विश्लेषण भी गुरुजी के द्वारा खुद ही कॉल पर किया जाएगा, जिससे आप ये जान सकोगे कि आपके ग्रहों की दशा क्या चल रही है, क्या दोष चल रहा है कुंडली में, काल सर्प का दोष तो नहीं है, पितृ दोष नहीं है, मांगलिक का दोष तो नहीं है, उस दोष की पूजा कैसे करवानी है, क्या विधि करवानी है, क्या उपाय करने हैं, वो सब गुरुजी के द्वारा आपको फोन पर बताए जाएंगे। दोस्तों, अगर आपका भी विवाह में देरी बन रही है, व्यापार में तरक्की नहीं मिल पा रही है, किसी से प्रेम करते हो लेकिन आपकी हिम्मत नहीं हो रही है कि भाई बोल सके, विवाह के लिए बोल सके या प्रपोजल दे सके, आप पढ़ाई लिखाई कर रहे हो, मन नहीं लग रहा है, बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, घर में कोई बड़े बुजुर्ग हैं उनकी बच्चे बात नहीं मानते हैं, विवाह में देरी हो रही है, हर बार बाधा बन रही है, रिश्ते वाले देखने आते हैं लेकिन कुछ जवाब नहीं देते हैं, व्यापार तो कर रहे हैं लेकिन वो प्रॉफिट नहीं मिल पा रहा जो आप मेहनत कर रहे हैं आपको मिलना चाहिए, वो हकदार नहीं बन पा रहे, नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं, हर बार एक एक दो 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 नंबर से रह जाते हैं और किस्मत को मारकर बैठ जाते हैं। तो ऐसी अगर कोई भी आपको समस्या बन रही है तो आप स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं और मात्र दो सौ इक्यावन रुपये की फीस में आप अपने जीवन की महाजन्म कुंडली को प्राप्त कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, त्रिग्रही राजयोग के बाद सबसे भाग्यशाली जो राशि बनने जा रही है वो आती है वृश्चिक राशि। जी हाँ दोस्तों, जिनके भी नाम का पहला अक्षर न ना नी नू से स्टार्ट होता है उनकी वृश्चिक राशि बनती है।
मित्रों, वृश्चिक राशि के जातकों के लिए भी अप्रैल का महीना काफ़ी फलदायी होने वाला है। जिन जातकों के स्वास्थ्य में परेशानी थी, उनकी सेहत में सुधार होगा। शादीशुदा ज़िंदगी में आ रही दिक्कतें दूर होगी, संबंधों में मधुरता आएगी, कमाई के नए नए तरीके मिलेंगे, करियर में तरक्की होगी इन और इनके दिन बदलने वाले हैं और वृश्चिक राशि को अचानक से धन योग का भी प्रबल योग बन रहा है, मज़बूत दिख रहा है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी वृश्चिक राशि हो तो आपको भी बहुत ही जल्दी कोई ना कोई अच्छी खुशखबरी ज़रूर मिलेगी। त्रिग्रही राजयोग यानी 25 अप्रैल 2024 के बाद से ही आपके दिन बदलने वाले हैं। आपके लव लाइफ में भी आपको बहुत ही अच्छा व्यवहार देखने को मिलेगा। एक दूसरे में प्यार, विश्वास दोनों जता पाएँगे। संबंध आपके जो भी हैं, उनमें सब में मधुरता आएगी। आपके फ्रेंड सर्कल हो, पारिवारिक सर्कल हो या आपके पर्सनल मित्रताएँ हो, जिनमें भी आपका संबंध है, जितने भी संबंध है, उन सब में मधुरता आपको देखने को मिलेगी। चलिए दोस्तों, बात करते हैं अगली जो भाग्यशाली राशि बनेगी त्रिग्रही राजयोग के बाद, वो आती है धनु राशि। जी हाँ दोस्तों, जिनके भी नाम का पहला अक्षर बे, बा, बी, बु, ये या ई, यू से बनता है, उनकी धनु राशि होती है। इन चार ग्रहों के गोचर यानी कि त्रिग्रही राजयोग के बाद से ही धनु राशि की किस्मत अचानक से प्रभावित होने वाली है, खुलने वाली है, सातवें आसमान पर जाने वाली है। धनु राशि के जातकों को नौकरी कारोबार में तरक्की मिलेगी, पारिवारिक जीवन में खुशियाँ बढ़ेगी, धन लाभ के योग बनेंगे, दान पुण्य के काम में जमकर हिस्सा लेंगे, धन संपत्ति में वृद्धि भी बनेगी। और वहीं आपको बता दें, शुभ सौभाग्य प्राप्त होने वाला है, उनके घर में, परिवार में कोई ना कोई विवाह का योग ज़रूर बनेगा। और नौकरी अगर कोई करते हैं, धनु राशि के जातक अगर नौकरी करते हैं तो प्रमोशन होगा। और वहीं आपको अगर व्यापार वगैरह है तो व्यापार में आपको तरक्की, उन्नति और खूब तेज़ी से तरक्की, उन्नति देखने को मिलेगी। संतान पक्ष से भी आपको शुभ समाचार मिलने के संभावना मिलेगी। आपको बता दें कि धनु राशि के जातकों को स्वास्थ्य से जुड़ी अगर कोई परेशानी है तो उसमें भी अच्छी तरह से लाभ मिलेगा। चलिए दोस्तों, आखिरी जो भाग्यशाली राशि बनेगी त्रिग्रही राजयोग के बाद वो आती है कुंभ राशि। दोस्तों, जिनके भी नाम का पहला अक्षर गे, गा, गी, गु, से, सा, सी, सु से शुरू होता है, उनकी कुंभ राशि बनती है। कुंभ राशि के जातकों को दोस्तों 25 अप्रैल के बाद से ही त्रिग्रही महायोग के बाद से ही अचानक से धन प्राप्ति का योग बनेगा। अगर आपका भी कहीं पे लव रिलेशनशिप चल रहा है तो ये अच्छा मौका है अभी प्रपोजल करने का। अच्छा समय बन रहा है, आप किसी को प्रपोजल भी कर सकते हो। और कुंभ राशि के जातकों को अप्रैल और मई के महीने में विवाह का योग भी बन रहा है। आप शनिवार के दिन आपको क्या है कि कुंभ राशि के जातकों को अभी शनि की साढ़े साती का प्रभाव है तो शनिवार के दिन कोई ना कोई दान पुण्य अवश्य करें, जिससे आपको भगवान शनिदेव की आपको आशीर्वाद मिले और आपकी हर एक इच्छा मनोकामनाएँ पूर्ण हो। तो दोस्तों, फ़िलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट में जय शनिदेव अवश्य लिखिएगा और आपका नाम भी ज़रूर बताइएगा ताकि आगे आपके नाम की राशि के बारे में आपकी कंप्लीट जानकारी हम वीडियो के ज़रिए आपको बता सकें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में इतना ही। जल्द मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय। राधे राधे।